Hello everyone, today we will study interference and diffraction. Interference और diffraction में क्या कंपैरिजन किया जा सकता है that we will see. Interference में देखिए दो स्लिट्स हो रही हैं S1 और S2, और यहाँ से जो सेकेंडरी वेवलेट्स निकल रही हैं वो स्क्रीन पे जाके जब सुपर इम्पोज प्रिंसिपल को फॉलो करती हैं तो यहाँ पे हमको डार्क और ब्राइट फ्रिंजेस मिलती हैं। Diffraction फिनोमिना में एक ही स्लिट है, यहाँ पे एक एपर्चर है, दोनों में कोई एक चीज़, और यहाँ से जब आपका प्लेन वेव फ्रंट आ रहा है तो यहाँ भी सेकेंडरी वेवलेट निकल रही हैं। कॉमन पॉइंट है दोनों में कि वेव थ्योरी को दोनों interference और diffraction फॉलो कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे सेकेंडरी वेवलेट्स जो निकल रही हैं ये डिफरेंट पोजीशन से जो निकल के आके यहाँ पे इम्पोज हो रही हैं उसके रिजल्टेंट पे यहाँ पे हमको जो है डिफ्रेक्टेड वेव मिल रही है। अब यहाँ पे interference के फिनोमिना में देखिए यहाँ पे हमको इस तरीके की फ्रिंजेस मिल रही हैं, डार्क ब्राइट डार्क ब्राइट, और जबकि diffraction फिनोमिना में सेंट्रल पार्ट तो हमें वाइट मिल रहा है, फिर दो पतली सी डार्क लाइन मिल रही है, फिर उसके बाद ये विड्थ कम हो गई है वाइट वाली और ब्लैक वाली की बढ़ती गई है। इसके साथ साथ ये देखिए कि यहाँ पे दोनों की दोनों जो थी इनकी विड्थ नियरली सेम है, या आप कहिए कि नहीं भी कह सकते, लेकिन जनरली ये जो है सेम है। और यहाँ पे दोनों की डार्क और ब्राइट की बात कर रहे हैं तो ब्लैक एंड वाइट की विड्थ दोनों की सेम नहीं आ रही है। हाँ, दोनों में कॉमन पॉइंट हमको ये मिल रहा है कि दोनों जो हैं ये लाइट के वेव नेचर को एक्सप्लेन कर रही हैं। हाइगेंस की थ्योरी दोनों पे सक्सेसफुली एक्सप्लेन हो रही है, जो अप्लाई हो रही है। अब चलिए इनका कंपैरिजन करें तो ये कोहेरेंट सोर्स है, यहाँ पे कोहेरेंट सोर्स बनाया गया, उससे ये दो सोर्स बनाए गए, तो वहाँ पे सुपरपोजिशन ऑफ वेव्स के उससे जो कोहेरेंट सोर्स से interference फिनोमिना मिल रहा है। Diffraction फिनोमिना जो है ये सेकेंडरी वेवलेट के interference से जो कहाँ से आ रहा है, different point of same wave front. यहाँ पे ये सेम वेव फ्रंट है, इस वेव फ्रंट के डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट से यहाँ की वजह से जो interference होके यहाँ पे हमको diffraction मिल रहा है। ये मेन जो पॉइंट्स है कि कैसे बन रहा है। अब यहाँ पे अभी हमने देखा फ्रिंजेस में और may not be same width, यहाँ पे ये हो सकता है सेम विड्थ की हो और ना भी हो, ठीक है, लेकिन यहाँ पे देखिए ज़रा, these are never of the same width, यहाँ तो है ही नहीं सेम विड्थ। ज़रा देखिए हर बार इनकी विड्थ जो है ब्लैक वाले की बढ़ती चली गई है, पतली वाली वाइट वाले की कम होती चली गई है। ओके, अब यहाँ पे थर्ड पॉइंट देखिए, all bright fringes are same intensity. यहाँ पे जितनी भी आपकी वाइट फ्रिंजेस मिल रही हैं ये सब देखिए बिल्कुल सब सेम इंटेंसिटी की है। यहाँ पे क्या हो रहा है, ये बहुत वाइट है लेकिन थोड़ा थोड़ा इनमें जो है ब्लैकिश आता जा रहा है, तो इंटेंसिटी जो है सेकेंडरी आपकी ब्राइट फ्रिंजेस जो है वो धीरे धीरे डिक्रीज़ हो रही है। अब यहाँ पे थर्ड नेक्स्ट पॉइंट है कि इंटेंसिटी At minima is usually zero और वेरी स्मॉल। तो जहाँ पे ये आपका interference का फिनोमिना मिल रहा है, यहाँ पे इंटेंसिटी कैसी है, बिल्कुल ज़ीरो है या ज़ीरो को अप्रोच कर रही है। यहाँ पे ऐसा नहीं है, interference जो हो रहा है उसकी वजह से जो मिनिमम हो वो कभी भी ज़ीरो नहीं आती है। और ये कैसी है, इसके बीच में पुअर कंट्रास्ट है ब्राइट और डार्क के बीच में। ओके, अब यहाँ पे पाथ डिफरेंस की बात करें तो मैक्सिमा का पाथ डिफरेंस interference के में ये सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि प्लस माइनस लैम्डा पे मिलेगा, प्लस माइनस टू लैम्डा पे मिलेगा, और मिनिमा के लिए lambda by two, three lambda by two ऐसा मिलेगा। अब जरा diffraction में देखिए थोड़ा फ़र्क है, यहाँ मिनिमा में मिलेगा हमको जो है plus minus lambda, plus minus two lambda, और मैक्सिमा हमको मिलेगा थ्री बाई टू लैम्डा। यहाँ पे देखिए lambda by two, lambda by two minima के लिए आ रहा था, यहाँ मैक्सिमा ही स्टार्ट होता है, फर्स्ट मैक्सिमा जो है three by two lambda, five by two lambda, इस तरीके से हमको मिल रहा है। अब जरा इसके इंटेंसिटी ग्राफ को भी देखें और समझेंगे। अब इंटेंसिटी ग्राफ की बात करें तो देखिए diffraction फिनोमिना में इंटेंसिटी ग्राफ में ये बिल्कुल पीक पे गया है, ये प्लस और माइनस, यहाँ पे मैंने कहा था ना मिनिमा आपको मिलेगा, फिर आपका two lambda minus two lambda पे फिर मिनिमा मिला, ये सेकेंडरी मिनिमा हो गया, फिर ये आपका थ्री लैम्डा जो है इस पे माइनस थ्री लैम्डा पे मिनिमा हो गया। ये चीज़ यहाँ लर्न करने वाली है। और यहाँ interference में देखिए सारी की सारी सेम हाइट तक जा रही है, जो आई मैक्सिमम आ रहा है वो फोर के स्क्वायर के इक्वल है। और यहाँ पे लैम्डा टू लैम्डा, देखिए टू लैम्डा लैम्डा या minus lambda minus two lambda पे हमको जो है मैक्सिमा मिल रहा है। मिनिमा कहाँ पे मिलेगा, lambda by two, three lambda by two, five lambda by two. तो ये लर्निंग पॉइंट है, इसी में कंफ्यूजन होता है, तो इसको अच्छी तरीके से समझना है। यहाँ लैम्डा बाई टू इंक्लूड है, थ्री लैम्डा बाई टू है, फाइव लैम्डा बाई टू है आपके मिनिमा के लिए, और यहाँ मिनिमा के लिए आपका lambda plus minus lambda plus minus two lambda plus minus three lambda. I hope so you understood the comparison between interference and diffraction. और अगर आपको ये चैनल अच्छा लगा हो तो लाइक करिए। Thank you.